नमस्कार, स्वागत है आप सभी का UPSSSC ANM 9212 भर्ती में ज्वाइनिंग प्रोसेस को लेकर के मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री जी से लगातार मिलने की फिर से कोशिश की जा रही है। कल संत कबीर नगर में मुख्यमंत्री जी थोड़ा देरी से आए थे, विलंब से आए थे, जिस वजह से वहाँ पर जो भी बहनें गई थी, लगभग चौदह पंद्रह लोग वहाँ पर गए थे और बहनें भी कुछ गई हुई थी, लगभग दस ग्यारह बहनें थी उसमें। तो वहाँ पर पूरी कोशिश की गई कि मुख्यमंत्री जी को डायरेक्ट मिल करके उनके हाथ में ज्ञापन दिया जाए, लेकिन ऐसा संभव नहीं हो पाया, बल्कि वहाँ पर एक पुलिस अधिकारी महोदय को ही वहाँ पर ज्ञापन दिया गया। उन्होंने कहा कि हम आपका ज्ञापन मुख्यमंत्री जी को ज़रूर दे देंगे। मुख्यमंत्री जी का कार्यक्रम थोड़ा सा व्यस्त रहता है, उनका दौरा व्यस्त रहता है, इस वजह से उनसे मुलाकात की कोशिश हम लोग कर सकते हैं, बाकी उम्मीद थोड़ी सी कम रहती है। और इसी के बाद आप देखेंगे कल संत कबीर नगर के बाद गोरखपुर में उनका प्रवास था, जिसको लेकर के हमने कल ही आप सभी को बता दिया था। और आज जो है जो कार्यक्रम है उसको भी देखेंगे। साथ ही साथ deputy CM Brajesh Pathak sir ने बलिया में रसड़ा में जब एक निजी संस्थान के उद्घाटन का उद्घाटन कार्यक्रम में गए हुए थे, वहाँ पर उनको प्रत्यक्ष जो है हाथ में ज्ञापन दिया गया था, उन्होंने ज्ञापन पढ़ा भी था और उन्होंने एक आश्वासन दिया था कि इसी महीने आप लोगों की नियुक्ति हो जाएगी, नियुक्ति पत्र मिल जाएंगे। अब उनसे एक बार फिर से मुलाकात करना आवश्यक है कि सर आपने ऐसा कहा था, लेकिन अभी तक प्रोविजनल की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की ये सब चीज़ें उनको थोड़ा सा बताना होगा कि सर इसमें कुछ प्रोसेस भी बचे हुए हैं, प्रोविजनल का मैटर है, विदहेल्ड का मैटर है, ये सब मैटर कब क्लियर करेंगे आयोग की तरफ से या विभाग की तरफ से, कब सबकी ज्वाइनिंग करेंगे, कब सबको ज्वाइनिंग लेटर मिलेगा। और अभी तक प्रोसेस शुरू नहीं हुआ है, अगर प्रोसेस शुरू नहीं हुआ है तो इतनी जल्दी चीज़ें कैसे होंगी। और ऑलरेडी जो है यहाँ पर रिजल्ट आए हुए दो महीने से ज़्यादा का समय हो चुका है, जबकि ये भर्ती मुख्यमंत्री जी की सौ दिन की कार्य योजना में शामिल थी, उसके बावजूद ये हाल है। ये सारी चीज़ें उप मुख्यमंत्री जी को बताना है। यहाँ पर अगर उप मुख्यमंत्री जी का कार्यक्रम देखेंगे, अगर आप सबसे पहले आप देखेंगे ये चौदह तारीख के लिए है, आज की डेट के लिए है, सवा ग्यारह बजे सिद्धि विनायक गेस्ट हाउस गोला लखीमपुर। इसके बाद आप देखेंगे ये सवा ग्यारह बजे, फिर बारह बजे आप देखेंगे इनका आगमन होगा पीआईसी कॉलेज मैदान गोला। माननीय उप मुख्यमंत्री जी भाजपा द्वारा आयोजित जनसभा को संबोधित करेंगे। फिर यहाँ से प्रस्थान कर जाएंगे एक घंटे के बाद। इसके बाद फिर आप देखेंगे एक पैंतालीस पर लखीमपुर खीरी कलेक्ट्रेट में आ जाएंगे। फिर यहाँ पर सवा दो बजे लखीमपुर खीरी से प्रस्थान करेंगे, कहाँ के लिए, कासगंज के लिए। और शाम को छः बजे कासगंज में टीकाराम अग्रवाल धर्मशाला सोरो गेट कासगंज। माननीय उप मुख्यमंत्री जी स्वर्गीय श्री लाला विश्वम्भर दयाल जी वार्ष्णेय एवं श्री एवं स्व स्वर्गीय श्रीमती सरोज देवी वार्ष्णेय की पुण्यतिथि पर आयोजित होने वाले कार्यक्रम में प्रतिभाग करेंगे। उसके उपरांत जनपद के स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों के साथ बैठक करेंगे। तत्पश्चात भाजपा उपाध्यक्ष श्री बृज बहादुर जी के आवास पर जाएंगे। ये पूरा कार्यक्रम है।
साढ़े सात बजे कासगंज, नौ बजे circuit house guest house Farrukhabad रात्रि विश्राम। यानी इसके बाद जो है फिर कासगंज से प्रस्थान करेंगे फर्रुखाबाद के लिए। तो ज़्यादा देर नहीं रहेंगे कासगंज में, कुल मिला करके एक घंटे का आप मान सकते हैं, एक सवा घंटे का समय है। और इसी में अगर यहाँ पर मुलाकात हो पाए कासगंज की जो भी बहनें हैं, या फिर यहाँ पर लखीमपुर खीरी का जो बताया हमने कार्यक्रम, लगभग यहाँ पर जो है डेढ़ पौने दो बजे तक मुख्य उप मुख्यमंत्री जी रहेंगे लखीमपुर खीरी में। और उसके बाद फिर शाम को जो है छः बजे से लेकर के साढ़े सात बजे तक या सवा सात बजे तक मान के चलें आप, उप मुख्यमंत्री जी कासगंज में है। ये लोकेशन वहाँ की है कासगंज की। और इसके बाद आज की ही डेट में फर्रुखाबाद ही पहुँच जाएंगे। इसका मतलब है कि कल सुबह हंड्रेड परसेंट फर्रुखाबाद में उप मुख्यमंत्री जी से मुलाकात की जा सकती है, लेकिन कार्यक्रम कहाँ पर होगा ये जब जानकारी होगी तो आपको बता दिया जाएगा। क्योंकि यहाँ पर देखिए लिखा भी हुआ है कि आगे का कार्यक्रम माननीय उप मुख्यमंत्री जी के निर्देश के अनुसार पृथक से जारी किया जाएगा। तो जो भी फर्रुखाबाद का कार्यक्रम होगा वो आपको बता दिया जाएगा आज शाम तक। लेकिन अभी कासगंज और लखीमपुर खीरी के लिए कार्यक्रम है। तो जो भी बहनें यहाँ की हों और जो भी वहाँ पर हमारे भाई हों, आप लोग एक बार कोशिश करिए, एक अनुरोध है आप सभी से, क्योंकि जिस प्रकार से चीज़ें यहाँ पर देरी हो रही हैं ज्वाइनिंग को लेकर के, इवन आप देखेंगे, चलिए अभी मान लेते हैं पीईटी का एग्ज़ाम है, अभी हम लोग आज से तो उम्मीद ही नहीं कर सकते हैं कि आयोग कोई भी बात करेंगे महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता भर्ती, एएनएम भर्ती ज्वाइनिंग को लेकर के। अभी चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, सत्रह तक अभी चार दिन आप बिल्कुल आयोग में बात ही नहीं कर सकते हैं, कोई मतलब वहाँ पर नहीं जा कर के पूछने का, बात करने का, क्योंकि अभी उनका सारा फोकस जो है पीईटी एग्जाम को लेकर के है। अभी देखेंगे एक विस्तृत निर्देश भी जारी किए गए हैं पीईटी 2022 एग्जाम को लेकर के, लेकिन ये प्रयास होता रहेगा तो पीईटी एग्जाम के तुरंत बाद जो है एएनएम भर्ती पर ही कार्य शुरू करें आयोग। बस हम सभी का ये निवेदन है तुरंत आप एएनएम भर्ती पर ही कार्य करिए। जो भी कार्य शेष है उनको आप कंप्लीट करते हुए, सारा मैटर क्लियर करते हुए सबकी फाइल आप भेजिए। अभी आप देखेंगे सुनेंगे कि केवल फ्रेश की जो है ज्वाइनिंग पहले हो सकती है, प्रोविजनल का विदहेल्ड का बाद में किया जा सकता है। एक बार देरी हो गई फिर प्रोविजनल के विदहेल्ड की बहनें फिर वो परेशान होते रहेंगे, फिर पता नहीं कितना समय लगाएंगे फिर आगे। तो यहाँ पर सबका हो एक साथ तो ज़्यादा अच्छा है। और प्रोविजनल विदहेल्ड की बहनों के साथ साथ जो फ्रेश की बहनें हैं उनका बहुत ज़्यादा यहाँ पर देरी भी नहीं होना चाहिए, उनकी भी जल्दी हो तो ठीक है, क्योंकि उनका कोई मैटर नहीं है। लेकिन इसी के साथ साथ सबके अगर ज्वाइनिंग एक साथ हो जाए तो आप सभी बहनों को एक साथ नियुक्ति पत्र मिले तो बहुत अच्छा होगा। अगर मुख्यमंत्री जी का आज देखेंगे, कल तो संत कबीर नगर में हो नहीं पाई मुलाकात। इसके बाद फिर आप आगे देखेंगे गोरखपुर में कल ही पहुंच गए थे वो, और आज सुबह के लिए भी हमने बताया हुआ था, हालांकि अब तो समय नहीं रह गया है, लेकिन अब जो है 10 बजे प्रस्थान कर गए होंगे गोरखपुर से। और इसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे महाराजगंज, महाराजगंज में लगभग जो है एक घंटा रहेंगे, पौना घंटा रहेंगे मुख्यमंत्री जी। ये लोकेशन यहाँ पर है, हेलीपैड धानी ब्लॉक के पीछे महाराजगंज। बाढ़ पीड़ितों से भेंट, राहत सामग्री का वितरण, मीडिया ब्रीफिंग। फिर इसके बाद आप देखेंगे आगे हवाई सर्वेक्षण करेंगे। इसके बाद फिर जेपी इंटर कॉलेज कैंपियरगंज गोरखपुर, यहाँ पर रहेंगे 11 बजे से लेकर के 11:30 बजे तक। तो जो भी गोरखपुर की बहनें हों, आप ज़रूर प्रयास करिए, कोशिश करिए मुख्यमंत्री जी को ज्ञापन देने के लिए। असंभव कुछ भी नहीं होता है, थोड़ी सी आपकी संख्या बल ठीक ठाक रहे, एक बार उनके हाथ में लेटर चला जाए और उनसे ये पीड़ा अपनी ज़रूर बतानी है कि सर हम लोग 2 महीने से भटक रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, कितनी बार हमने आपसे मुलाकात करने की कोशिश की, ये उनको पता होना चाहिए कि हमने सर आपसे कई बार मुलाकात करने के लिए प्रयास किया, उप मुख्यमंत्री जी से मुलाकात की, धरना कई कई बार हो चुका हम लोगों का, परिवार कल्याण विभाग आयोग के हम लोग जो है चक्कर लगा रहे हैं और ये भर्ती आपके 100 दिन की कार्य योजना में शामिल है, लेकिन ये भर्ती प्रोसेस अभी तक कंप्लीट नहीं हो पाई। ज्वाइनिंग के लिए हम लोग यहाँ पर परेशान हैं। इसके बाद देखिए थोड़ा सा यहाँ पर देख लेंगे जो गोरखपुर की बहनें हैं। और इसके बाद आप देखेंगे अभी आगे भी गोरखपुर में कार्यक्रम है, ठीक है, अभी पूरा समय है। गोरखपुर की जो भी बहनें हैं वो थोड़ा सा ध्यान दे लीजिए आप। फिर यहाँ से प्रस्थान कर जाएंगे जेपी इंटर कॉलेज से। इसके बाद फिर आ जाएंगे मुरारी इंटर कॉलेज, जहाँ पर सवा ग्यारह पौने बारह बजे से लेकर के सवा बारह बजे तक आधे घंटे के लिए यहाँ पर रहेंगे। इसके बाद फिर यहाँ से भी प्रस्थान कर जाएंगे सवा बारह बजे, फिर साढ़े बारह बजे आएंगे एमपी पॉलिटेक्निक गोरखपुर। और यहाँ पर तो केवल बहुत कम समय के लिए हैं, केवल मात्र 5 मिनट के लिए हैं। तो यहाँ पर तो शायद मुलाकात करना संभव या बहुत कम चांस रहेंगे, जब 5 मिनट के लिए कार्यक्रम ही उनका है। इसके बाद फिर देखेंगे 12:40 से ये ये समय जो है यहाँ पर आरक्षित है और इस समय मुख्यमंत्री जी गोरक्षनाथ मंदिर में रहेंगे। उस समय मुलाकात हो सकती है मुख्यमंत्री जी से, हालांकि उस समय वो विश्राम कर रहे होंगे, आराम कर रहे होंगे कार्यक्रम के बाद, लेकिन हो सकता है कि मुलाकात हो जाए, उन तक ज्ञापन पहुंच जाए। अपना काम है कोशिश करना। इसके बाद यहाँ पर देखिए 1:30 बजे प्रस्थान कर जाएंगे गोरखपुर से। इसके बाद फिर मुख्यमंत्री जी वाराणसी में आ जाएंगे दो बजकर पैंतीस मिनट पर, पुलिस लाइन वाराणसी। और इसके बाद यहाँ पर देखिए दो बज के पचपन मतलब 3 बजे के लगभग जो है रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर वाराणसी, यहाँ पर कार्यक्रम रहेगा, सद्भावना कार्यक्रम, 3 बजे से लेकर के 4 बजे तक। तो ये वाराणसी की जो भी बहनें हो, रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर वाराणसी, यहाँ पर मुख्यमंत्री जी का 1 घंटे तक वो रहेंगे।
यहाँ पर आप लोग मुलाकात करने के लिए ज़रूर कोशिश करिए। ज्ञापन किसी भी बहन को चाहिए आप हमें व्हाट्सअप ज़रूर कर लीजिएगा हमारे नंबर पर nine three one five seven zero double seven five eight WhatsApp number आप सभी के पास होगा। कोई भी आपको हेल्प चाहिए होगा आप हमें ज़रूर व्हाट्सअप करें। और गोरखपुर की भी बहन है और यहाँ के भी, साथ ही साथ डिप्टी सीएम सर के लिए कासगंज कासगंज हो गया, लखीमपुर खीरी हो गया, और साथ ही साथ कल के लिए फर्रुखाबाद की जो भी बहनें हैं, आप लोग अपने स्तर से ज़रूर तैयारी रखिए, पूरी कोशिश करिए मिलने की कि उनसे मुलाकात हो पाए। शेष यहाँ पर मुख्यमंत्री जी के लिए जो भी बहनें हैं गोरखपुर में और साथ ही साथ वाराणसी के लिए, आप लोग प्लीज़ कोशिश करिए, प्रयास करिए और जो कुछ भी चीज़ें होंगी आप हमें ज़रूर बताइए हमारे व्हाट्सअप नंबर पर, ठीक है। तो जो कुछ भी अपडेट होगी आप सभी को दोपहर तक या शाम तक बता दिया जाएगा। धन्यवाद। वीडियो को आप लोग प्लीज़ लाइक करके शेयर कर दीजिएगा।